जय हिंद साथियों। दोस्तों आप लोग को ये जान के खुशी होगा कि इंडियन आर्मी में अब महिला रिक्रूटमेंट की भी भर्ती की जा रही है और इंडियन आर्मी में लगभग अभी 1500 महिला जीडी पोस्ट की ज़रूरत है। इसलिए इंडियन आर्मी प्रत्येक साल वैकेंसी निकाल रही है इन पोस्टों को भरने के लिए। तो अगर आपका भी सपना है आर्मी में जाने का तो आप अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। तो चलिए महिला रिक्रूटमेंट के बारे में जानते हैं कि इसमें कैसे ज्वाइन किया जा सकता है। दोस्तों इंडियन आर्मी प्रत्येक साल महिला आर्मी भर्ती के लिए ऑनलाइन फॉर्म आवेदन करने का मौका देती है। इसमें दोस्तों आपको 45 दिन का टाइम दिया जाता है और इसमें आपके फॉर्म ऑनलाइन किए जाते हैं। दोस्तों आप लोग के जो फॉर्म है वो फरवरी के पहले सप्ताह से ऑनलाइन होना शुरू हो रहे हैं, ठीक है। तो इसमें आप इस फॉर्म को ऑनलाइन कर पाएंगे और इसमें दोस्तों आपकी जो एज क्राइटेरिया रखी गई है वो साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष अगर आप हैं तो आप इस फॉर्म को ऑनलाइन कर सकते हैं। और ये वैकेंसी दोस्तों ऑल इंडिया लेवल पे है, अर्थात आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हैं, आप इस फॉर्म को ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी कैटेगरी से हैं, U R, E W S, O B C, S T, S C, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं, बशर्ते आप गर्ल्स कैंडिडेट हैं और वो भी अनमैरिड, फिर आप इस फॉर्म को ऑनलाइन कर पाएंगे अगर आप दसवीं पास हैं तो। दसवीं दोस्तों आप सिंपल से भी पास हैं तो चलेगा, ठीक है। किसी भी बोर्ड से हैं, इंग्लिश, हिंदी या कोई भी मराठी, कोई भी बोर्ड हो आपका चलेगा, ठीक है। कोई भी स्ट्रीम भी हो चलेगा, आर्ट है, साइंस है, कॉमर्स है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप दसवीं पास हैं, ठीक है। कोई सब्जेक्ट है, कोई बॉन्ड इसमें नहीं है। तो दोस्तों फॉर्म ऑनलाइन करने के बाद इसमें सबसे पहले तो आपकी एज देखी जाएगी, साढ़े सत्रह के इक्कीस के बीच में है तो आप इस फॉर्म को ऑनलाइन कर पाएंगे। और इसमें फॉर्म ऑनलाइन कर देने के बाद दोस्तों आपकी फेज वन में जो होती है वो सीबीटी एग्ज़ाम होती है, ठीक है। सीबीटी एग्ज़ाम में दोस्तों अर्थात आप कंप्यूटर पे एग्ज़ाम देते हैं और इसमें सिर्फ 50 क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। 50 क्वेश्चन वो भी ईजी प्रश्न रहते हैं जो कि 100 मार्क्स के होते हैं, अर्थात एक क्वेश्चन दो अंक के होते हैं, ठीक है। और वन अपन फोर्थ की माइनस मार्किंग रहती है, ठीक है। पेपर दोस्तों आपको हमारे चैनल पे उपलब्ध है, तो आप वो पिछले साल का जो पेपर है वो देख सकते हैं, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट इसमें 35% पासिंग मार्क है, अगर 35 नंबर लाते हैं आप तो आपको पास कर दिया जाएगा, ठीक है। फेज टू में होता है दोस्तों आपकी फिजिकल होती है, डीबी मेडिकल हो जाता है। फिजिकल में दोस्तों आपकी जो है फिजिकल के दौरान दोस्तों आपकी हाइट मेजर की जाती है, हाइट आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर होनी चाहिए और वेट आपका हाइट के अनुसार ही होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों ये पास करने के बाद आपको रनिंग के लिए बुलाया जाएगा उसी डेट पे, ठीक है, उसी दिन कराया जाएगा। रनिंग दोस्तों आपकी 1600 मीटर की रनिंग होगी, आठ मिनट के अंदर में आपको पास करना है, ठीक है। अगर आप साढ़े सात मिनट के अंदर में पास करते हैं तो आपको हंड्रेड नंबर दिया जाएगा और अगर आप आठ मिनट में आते हैं, साढ़े सात और आठ के बीच में आते हैं तो आपको 88 नंबर दिया जाएगा, अर्थात आपके बारह नंबर काटे जाएंगे, ठीक है। फिजिकल आपका हंड्रेड नंबर का है और रिटेन भी हंड्रेड, दो सौ नंबर का आपका लास्ट मेरिट फाइनल बनेगा, ठीक है।
फिर दोस्तों आती है आपकी रनिंग हो गई, जंप होता है। जंप में दोस्तों लॉन्ग जंप है और हाई जंप है। लॉन्ग जंप आपकी दस फीट की है और हाई जंप आपकी तीन फीट की है। इन दोनों जंप में आपको तीन चांस दिए जाएंगे। तीन चांस में आपको तीन तीन चांस में आपको क्वालिफाई होना है। इस पर नंबर नहीं है, ओनली आपका नंबर एग्जाम पे है और रनिंग पे, ठीक है। ये हो जाने के बाद दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट चेक होता है। अगर ज़्यादा कैंडिडेट रहे तो नेक्स्ट डे डॉक्यूमेंट चेक होता है, ठीक है, वरना उस दिन भी चेक हो सकता है। डॉक्यूमेंट की अलग से वीडियो है, आप वो डॉक्यूमेंट की वीडियो देख लीजिए। वही वही डॉक्यूमेंट अगर बनवा के जाते हैं तो पास कर दिए जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों आता है अगला स्टेप मेडिकल। मेडिकल भी दोस्तों आपको दूसरे दिन या तीसरे दिन आपका मेडिकल होता है। मेडिकल की भी वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, उसको भी जाके आप देखिए मेडिकल कैसे होता है। और उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। मेडिकल की मैंने ए टू जेड जानकारी उसमें बताई है, तो वो वीडियो देख के जाइएगा। और दोस्तों यही रही आपकी महिला रिक्रूटमेंट के बारे में कि कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। मेडिकल पास हो जाने के बाद दोस्तों आपके घर पे आपकी ज्वाइनिंग लेटर भेजी जाती है, फिर आप जाते हैं इंडियन आर्मी में ज्वाइन कर लेते हैं, ओके। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की अपडेट पाने के लिए। जैसे ही फॉर्म ऑनलाइन होना शुरू हो रहा है मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि कैसे फॉर्म को ऑनलाइन करना है, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में बस इतने, हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।